हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम Bholi का फुल समरी करेंगे। Bholi एक गांव की लड़की की कहानी है जिसके साथ भेदभाव किया जाता था क्योंकि उसके चेहरे पर चेचक के निशान थे। खाट से गिरने पर उसके दिमाग का एक हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। उसे सरल स्वभाव का माना जाता था। शिक्षा ने एक गूंगी गाय को एक निडर और साहसी लड़की में बदल दिया। पहले तो वह एक बूढ़े आदमी से शादी करने के लिए तैयार हुई क्योंकि उसके पिता का सम्मान दांव पर लगा था। इस प्रकार उसने अपने परिवार के हितों को अपने ऊपर रखा, लेकिन बाद में उसने उससे शादी करने से इनकार कर दिया क्योंकि उसने देखा कि वह कितना लालची और घृणित था। Bholi रामलाल की सबसे छोटी बेटी थी। उसे सिर्फ एक साधारण व्यक्ति माना जाता था। उसने एक लालची और मतलबी व्यक्ति से शादी करने से इनकार कर दिया। उसने अपने माता-पिता की बुढ़ापे में सेवा करने का भी फैसला किया। रामलाल वह Bholi के बारे में चिंतित था क्योंकि उसके पास ना तो अच्छा रूप था और ना ही बुद्धि। उन्होंने बिशंबर की उम्र और लंगड़ापन को नज़रअंदाज कर दिया। टीचर, उसने अपने स्नेही व्यवहार से Bholi को सहज और तनाव मुक्त किया। उसने Bholi के प्रति पूरी सहानुभूति व्यक्त की और उसमें कुछ विश्वास पैदा करने की कोशिश की। उसने उसे गूंगी गाय से एक निर्भीक लड़की में बदल दिया। Bholi नंबरदार रामलाल की चौथी लड़की थी। जब वह मात्र दस महीने की थी तो अपनी चारपाई से गिर गई थी। शायद उसके दिमाग का कुछ हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया था। सभी बच्चों में केवल वही पिछड़ी रही, इसीलिए उसे बुद्धू Bholi कहा जाता था। अपने जन्म पर Bholi बहुत गोरी और सुंदर थी। जब वह दो साल की थी उसे चेचक का शिकार होना पड़ा। उसकी आंखें तो बच गई लेकिन उसका सारा शरीर कुरूप हो गया। उसके सारे शरीर पर चेचक के काले निशान हो गए। छोटी सी Bholi को पाँच वर्ष की आयु में बोलना आया। वह हकलाती थी, इसीलिए Bholi बहुत ही कम बात किया करती थी। रामलाल के सात बच्चे थे, तीन लड़के और चार लड़कियां। Bholi सबसे छोटी थी। वह एक समृद्ध परिवार था, खाने पीने के लिए काफ़ी कुछ था। Bholi को छोड़कर सभी स्वस्थ थे।
लड़कों को पढ़ने के लिए शहर भेज दिया गया। राधा की पहले ही शादी कर दी गई थी। मंगला की शादी भी निश्चित कर दी गई थी। तीसरी चंपा थी। Bholi को छोड़कर सभी लड़कियां देखने में सुंदर और स्वस्थ थीं। उनकी शादी करने में कोई परेशानी नहीं थी। रामलाल सिर्फ Bholi के बारे में ही चिंतित था। वह ना तो देखने में अच्छी थी और ना ही बुद्धिमान। गांव में लड़कियों का एक प्राथमिक विद्यालय खोल दिया गया था। उसके उद्घाटन समारोह में तहसीलदार आए थे। उसने रामलाल को अपनी सभी लड़कियों को पाठशाला भेजकर एक उदाहरण प्रस्तुत करने के लिए कहा। उसमें तहसीलदार का कहना टालने की हिम्मत नहीं थी। अगले दिन उसने Bholi का हाथ पकड़ा और उसे स्कूल में ले गया। वह डर गई और भय में चीखी। Bholi सौभाग्यशाली थी। उसे एक ऐसी साफ पोशाक मिल गई जो चंपा पर छोटी पड़ती थी। उसे नहलाया गया और उसके उलझे हुए बालों में तेल मला गया। Bholi अब यह सोचने लगी कि स्कूल उसके घर से बेहतर जगह है। वहाँ बहुत सी लड़कियों को देखकर Bholi प्रसन्न हुई। वे उसकी ही आयु की थी। वह आशा करती थी कि शायद उनमें से एक लड़की उसकी सहेली बन जाए। Bholi दीवार पर लगी पक्षियों और जानवरों की तस्वीरों से प्रभावित हुई। अध्यापिका उसके समीप आई और उसका नाम पूछा। वह बार बार हकलाती रही, लेकिन अपने पूरे नाम का उच्चारण नहीं कर पाई। अध्यापिका ने उसको प्रोत्साहित किया। उसने एक बार फिर प्रयत्न किया और इस बार अपने पूरे नाम का भ भ भो Bholi उच्चारण करने में सफल हो गई। अध्यापिका ने स्नेहपूर्वक उसकी पीठ थपथपाई। उसने उसे विश्वास दिलाया कि वह और सभी की तरह शीघ्र ही बोलना सीख जाएगी। उसने उसे रोज पाठशाला आने के लिए कहा। उसने उत्तर दिया, य य यस। Bholi स्वयं हैरान थी कि वह यह बोलने में सफल रही। अध्यापिका ने उसे आश्वासन दिलाया कि वह एक महीने के अंदर ही वह तस्वीरों वाली पुस्तक को पढ़ने के योग्य हो जाएगी। समय रहते वह गांव की सबसे शिक्षित लड़की हो जाएगी। फिर कोई उस पर हंसने की हिम्मत नहीं करेगा। Bholi का हृदय एक नई आशा और नवजीवन से धड़क रहा था। आखिर एक खाते पीते दूल्हे से Bholi से शादी करने का प्रस्ताव आया। उसकी एक बड़ी दुकान थी, अपना एक मकान था और बैंक में कई हजार रुपए थे। वह दहेज भी नहीं मांग रहा था। दूल्हा लगभग Bholi के बाप की ही आयु का था और वह लंगड़ाता भी था। उसकी पहली पत्नी से पैदा हुए बच्चे अब काफ़ी बड़े हो गए थे। सारी चीज़ें Bholi के माता पिता के लिए महत्वपूर्ण नहीं थी। वे प्रसन्न थे कि आखिरकार उसकी शादी हो, होने जा रही थी।
Bholi का दूल्हा बिशंबर एक खाता पीता समृद्ध पंसारी था। वह अपने मित्रों और रिश्तेदारों की एक बड़ी टोली अपने साथ लाया था। पीतल का बैंड एक मशहूर फिल्मी धुन बजा रहा था। रामलाल यह शान शौकत देखकर अति प्रसन्न था। Bholi की बड़ी बहनें Bholi के भाग्य से ईर्ष्या कर रही थी। दूल्हे ने पीले गेंदों का हार ऊपर उठाया। एक औरत ने Bholi के घूंघट को पीछे सरका दिया। बिशंबर ने जल्दी से एक नज़र डाली। हार उसके हाथों में थमा रहा। वह चिल्लाया कि Bholi के चेहरे पर चेचक के निशान हैं। यदि उसे उससे शादी करनी है तो उसके पिता को पाँच हज़ार रुपये दहेज के रूप में देने पड़ेंगे। रामलाल ने अपनी पगड़ी बिशंबर के पैरों में रख दी। वह दो हज़ार रुपये देने के लिए तैयार था। दूल्हा पाँच हज़ार रुपयों से कम लेने के लिए टस से मस नहीं हुआ। अंततः रामलाल अंदर गया और उसने सेफ अलमारी खोली और नोटों को गिना। उसने रुपयों का बंडल बिशंबर के पैरों में रख दिया। लालची बिशंबर के चेहरे पर विजयी मुस्कान फैल गई। वह दुल्हन को माला पहनाने के लिए तैयार हो गया। इससे पहले कि बिशंबर उसके गले में हार डाले, Bholi का हाथ बिजली की धारा के समान बाहर निकला और उसने हार को आग में फेंक दिया। वह उठ खड़ी हुई और घूंघट को उतार फेंका। उसके सारे रिश्तेदार और माता-पिता उसे बिना हकलाए बोलते सुनकर स्तब्ध रह गए। Bholi ने अपने पिता से रुपये वापस ले लेने के लिए कहा। रामलाल ने उसे उन्मादी कहा और कहा कि वह परिवार का नाम मिट्टी में मिला देना चाहती है। Bholi ने उत्तर दिया कि वह इतने लालची आदमी को अपने पति के रूप में कभी स्वीकार नहीं करेगी। बिशंबरनाथ अपनी बारात के साथ वापस लौटने की तैयारी करने लगा। रामलाल Bholi की ओर मुड़ा कि अब जब कोई भी कभी उससे शादी नहीं करेगा तो वह क्या करेगी। Bholi ने दृढ़ आवाज़ में कहा कि उन्हें उसके बारे में चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। वह अपने माता-पिता की उनके बुढ़ापे में सेवा करेगी। वह उसी स्कूल में पढ़ाया करेगी जिस स्कूल से उसने इतना सीखा था। Bholi की शिक्षिका एक कोने में खड़ी हुई इस नाटक को देख रही थी। उसने कहा, हाँ Bholi, निस्संदेह। तो दोस्तों, Bholi का फुल समरी कंप्लीट हुआ। आप दूसरे चैप्टर्स का भी समरी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और इससे रिलेटेड वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आपको इससे जुड़ी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।